प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयम प्रभास मुझ्ज्वला सुतंत्रता पुकारती, अमर्त वीर पुत्र हो, द्रड़ प्रतिग्य सोचिलो, प्रशष्ट पुन्य पंथ है, बढ़े चलो, बढ़े चलो. नमस्कार बच्चों, मैं सविता देवी, राजकी इंटर कॉलेज, नुएडा, गौतम बुद्ध नगर. बच्चों, आज हम कक्षा बारा हिंदी विशे में अलंकार का अध्यन करेंगे. अलंकार के विशे में आपने पहले भी बहुत पढ़ा होगा, कक्षा नौ में, कक्षा दस में, कक्षा ग्यारा में भी आपने अलंकार पढ़े हैं. आज हम अलंकार का विस्तार से अध्यन करेंगे, कुछ नए अलंकार जो कक्षा 20 में आपको पढ़ने हैं, तो कावि सॉंदर के तत्व, हमारा उपविशय है, कावि सॉंदर के तत्व, कावि सॉंदर के तत्व क्या होते हैं? सबसे पहले हम इस पर दृष्टी डालेंगे बच्चों कावि सुंदर के तत्व वो होते हैं जो किसी कावि को किसी पंक्ति को सुंदर बनाने में सहायक होते हैं जैसे किसी स्त्री को सुन्दर बनाने में जो सहायक तत्व होते हैं, वो कौन-कौन से हैं, उनके वस्त्र, साज सज्जाकी वस्तु, उनके आभूशन, इन सबके माध्यम से कोई स्त्री अपने रूप को समार्ती है या सुन्दर बनती है, उसी प्रकार कविता को भी सुन्दर बनाने के लिए कुछ तत्व निर्धारित किये गए हैं जिसमें रस, छंद और अलंकार हैं ठीक है तो बच्चों आज हम पहला तत्व पढ़ेंगे अलंकार अलंकार का पहला भाग हम पढ़ेंगे दो भागों में बाटा हैं हमने इसको पढ़ाने के लिए आज हम इसका पहला पढ़ेंगे चले देखते हैं बच्चों अलंकार पढ़ने से पहले हम इसके अर्थ के विशे में देख लेंगे अर्थ आपने पहले भी पढ़ा होगा पिछली कक्षाओं में भी आपने इसका अध्यन किया होगा कोई नया अर्थ में नहीं बताऊंगी यहां अलंकार का अर्थ आभूशन ही होता है हम देखेंगे अलंकार के अर्थ को अलंकार का अर्थ है आभूशन जैसे आभूशन सौंदर बढ़ाने में सहायक होते हैं उसी प्रकार काव्य में अलंकारों का प्रयोग करने में काव्य की सुन्दर्ता बढ़ जाती है, सुनने में अच्छे लगते हैं, जैसे प्रारंभ में मैंने आपको कुछ दो-चार पंक्तियां सुनाई थी, सुनकर आप ओज से भर गये होंगे, वीर रस से युक्त वोक पंक् सुन्ने में आनंद क्यों आपको प्राप्त हुआ, सुन्ने में आपको वो अच्छी क्यों लगी, वो कारण है कि इनके तत्वों के माध्यम से हम कविता को सुन्दर बनाते हैं, तो हम आज उन्ही में से एक तत्व पढ़ रहे हैं, अलंकार, काव्य की शोभा बढ़ाने वा काव्य में चमतकार उत्पन करते हैं, बच्चों, अब हम देखेंगे अलंकार की परिभाशा, हमारे हिंदी साहित्ते के प्रसिध्य आलोचक, डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल के द्वारा दीगे ये परिभाशा हम देखेंगे, अलंकार क्या होते हैं, भावों का उत्कर्ष दिखाने और वस्तुमों के रूप गुण क्रिया का अधिक तीवरता से अनुभव कराने वाले सहायक तत्व जो हैं या उक्तियां जो हैं वो अलंकार कहलाती हैं, या अलंकार कहलाते हैं, अब हम देखेंगे बच्चों, अलंकार के भेद, कितने प्रकार के अलंकार आप पढ़ेंगे अपने पाठे क्रम में, अलंकार के भेद हम देखेंगे, दो प्रकार के अलंकार होते हैं, पहला शब्दालंकार और दूसरा अर्थालंकार, जहां केवल शब्दों के माध्यम से कावे में चमतकार उत्पन होता है वहां पर शब्दालंकार होता है अर्थालंकार जहां पर अर्थ के माध्यम से कावे में चमतकार उत्पन होता है उसे अर्थालंकार कहते हैं आपके पाठे क्रम में हम शब्दा लंकार के तीन प्रकार पढ़ेंगे अनुप्रास, यमक और शलेश. अर्था लंकार के जो मुख्य प्रकार हम पढ़ेंगे बच्चों, जो आपके पाठे क्रम में निर्धारित किये गए हैं, वो हैं उप्मा, उत्प्रेक्षा, रूपक, प्रतीप, अतिश्योक्ति, भ्रांतीमान, संदेह, द्रिश्टांत और अनन्वे, आपने उप्मा, उत्प्रेक्षा, रूपक के विशे में और अतिश्योक्ति के विशे में पहले की कक्षाओं में भी पढ़ा होगा, लेकिन आज हम कुछ नए अलंकारों के विशे में भी अध्यन करेंगे। चलिए बच्चों, आगे हम देखेंगे इनके प्रकार की परिभाशा और उधारन। इनहें हम समझेंगे एक-एक करके इनकी परिभाशा और इनके उधारन। जो आपके परिक्षा में पूँछे जाते हैं। देखिए पहला अलंकार हम देखते हैं अनुप्रास अलंकार के विशय में आप बहुत पहले से पढ़ते चले आ रहे होंगे आपने कक्षा 9, 10, 11 में अनुप्रास के विशय में पढ़ा होगा यहां भी हम अनुप्रास को देखेंगे अनुप्रास अलंकार की परिभाशा आप सभी भली भाती जानते होंगे लेकिन हम इसको यहां पर अध्यन करेंगे इसलिए इसकी परिभाशा और उधारण हम देखेंगे जहां पर वर्णों की आवरती बार बार होती है जहां पर जिस कावे में वेंजन वर्णों की आवरती बार बार होती है वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है बच्चों, वण जैसे क, ख, म, जब कावे में वण बार-बार एक पंक्ती में प्रयोग होते हैं, वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है उधारण के माध्यम से हम समझेंगे, देखिए, मधुर मधुर, मुसकान मनोहर, मनुजवेश का उजियारा, यहाँ पर उधारण देखकर आप समझ पा रहे होंगे, कि यहाँ पर मवर्ण की आवर्ती बार-बार की गई है म यहाँ पर पहले शब्द में आया है, दूसरे सब्द में भी मधुर में पहले मा आया है, तीसरे शब्द में भी मुसकान में पहले मा आया है, मनोहर में मा आया है, मनुज में मा आया है यहाँ पर बार-बार मवर्ण की आवरती हो रही है इसलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है ठीके, बच्चों एक और उधारण हम देखेंगे कालिंदी कुंज कदम्ब की डारी यहाँ पर कवर्णों की बार-बार आवरती हो रही है इसलिए यह भी अनुप्रास अलंकार का उधारण है आप हम देखेंगे बच्चों आगे दूसरा अलंकार यमक अलंकार बच्चों यमक अलंकार से भी आप भली भाती परीचित हैं परिभाशा हम देखेंगे जहां पर दो शब्दों का प्रयोग होता है दो या उससे अधिक शब्द आएं और प्रतेक बार उसका अर्थ भिन भिन हो अलग अलग हो अर्थ दोनों बार अलग होने चाहिए शब्द दो बार होने चाहिए या उससे जाधा भी आ सकते हैं और प्रतेक बार जब उसका अर्थ भिन होगा वहाँ पर यमक अलंकार होता है यमक अलंकार के हम उधारन से समझेंगे बच्चों, देखे, कनक कनक ठीके, दो बार प्रयुक्त हुआ है, इसलिए ये एक्जामपल बहुत सरल है आपके लिए, इस उधारन के माध्यम से समझा रहे हैं हम, कनक कनक ते सोगुनी माधकता अधिकाय, या खाये बौराये जग वाक पाये बौराये, इसका स्पस्टिकरन हम देखेंगे, इस पद्ध में कनक शब्द का प्रयुक्त हुआ है, और कनक का अर्थ सोना, और दूसरे कनक का अर्थ धतूरा है, कनक के दो बार प्रयुक्त हुए, शब्द के दोनो अर्थ भिन्न भिन्न है, इसलिए यहाँ पर यमकलंकार है, अब देखेंगे बच्चों हम स्ले शलंकार, शले शलंकार और यमकलंकार में काफी मात्रा में भिन्नता नहीं दिखाई देती है, यह लगभग एक जैसे ही दि लेकिन शले शलंकार में शब्द एक ही बार प्रयुक्त होता है, उसके अर्थ कई होते हैं, ठीके, चिपके हुए अर्थ कहा जा सकता है, परिभाशा देखकर हम समझने का प्रयास करेंगे, शले शलंकार का अर्थ होता है, चिपका हुआ या मिला हुआ, जब एक ही शब्द में हमें विभिन अर्थ मिलते हों तो उसे श्लेश अलंकार कहते हैं अर्थात जब किसी शब्द का प्रयोग एक ही बार किया जाए लेकिन उसके अर्थ कई निकलते हों तो वहाँ पर श्लेश अलंकार होता है उधारन देखेंगे हम रहिमन पानी राखिये बिन पानी सब सून पानी गये न उभरे मूती मानुस चून पानी शब्द को एक ही चिपके हुए अर्थ में ले सकते हैं देखेंगे तीन अर्थों में प्रयोग हुआ है पानी का शब्द पहला अर्थ है मनुष्य के संदर्व म जब इसका मतलब होता है विनम्रता से रहीम कह रहे हैं कि मनुष्य में हमेशा विनम्रता होनी चाहिए दूसरा अर्थ हम देखेंगे इसका आभा तेज या चमक से है रहीम दास कहते हैं चमक के बिना मोती का कोई मुल्य नहीं होता तीसरा अर्थ जल से जिसे आटे से जोड कर दर्शाया गया है रहीम दास जी का कहना है कि जिस तरह आटे का अस्तितु पानी के बिना नम्र नहीं हो सकता मोती का मोल उसी आभा के बिना नहीं हो सकता उसी तरह मनुश्य को भी अपने व्यवहार में हमेशा पानी के समान विनम्रता दर्शानी चाहिए ठीके बच्चों, शिलेश लंकार में शब्द एक उसके अर्थ भिन यमक लंकार में शब्द दो उसके अर्थ भी दो ठीके, चलिए बच्चों, आपका शब्दा लंकार समाप्त हुआ, अर्था लंकार पढ़ने से पहले हम उपमे और उपमान के विशे में ध्यान से सुन लेंगे, समझ लेंगे, क्योंकि अर्था लंकार में लगभग हर अलंकार में उपमे और उपमान का आपको समझना बहुत आवशक है उपमे किसे कहते हैं उपमान किसे कहते हैं चलिए देखते हैं उपमा अलंकार के प्रमुख अंग है अर्था अलंकार के लगभग सभी अलंकारों में आपको उपमे और उपमान सुनने को मिलेगा ठीक है तो इसके अर्थ को ध्यान से सुनेंगे और इसे याद तभी हम आगे के अलंकारों को समझ पाएंगे तो उपमा अलंकार को पढ़ने से पहले उसके अंग देख लेंगे हम पहला उपमे जिसकी हम तुलना करते हैं जिसकी तुलना होती है जैसे सीता का मुख सीता के मुख की तुलना हो रही है ठीक है उपमान क्या होता है जिससे हम तुलना करते हैं, अर्थार, चंद्रमा, सीता के मुख की तुलना हम चंद्रमा से कर रहे हैं, तो सीता का मुख उपमे होगा और चंद्रमा उपमान होगा, जिससे हम तुलना कर रहे हैं, और जिसकी हम तुलना कर रहे हैं, वहां उपमे, जिससे हम तुलना कर रहे हैं, वहां जिस चीज की तुलना कर रहे हैं वह समान धर्म के अंतरगत आता है और वाचक जो शब्द होते हैं जिस से सा, सी से जो शब्द तुलना करने के लिए प्रयुक्त होते हैं समान जैसे तरह वो शब्द जिनके माध्यम से हम किसी चीज की तुलना करते हैं ठीक है वो वाचक शब्द कहलाते हैं जो शब्द तुलना करने के लिए प्रयुक्त हो जैसे सासी से समान ठीक तो यहाँ पर देखिए ध्यान से जो उधारन दिया हुआ है सीता का मुख बच्चो उपमे होगा चंद्रमा उपमान होगा समान वाचक होगा और किस की तुलना कर रहे हैं किस चीज की तुलना कर रहे हैं सुन्दरता की ठीक है तो वह समान धर्म होगा उपमा अलंकार हमने देखा उपमा अलंकार के विभिन चारंग थे उपमा अलंकार का पहला उपमे, दूसरा उपमान, तीसरा वाचक धर और तीस चोथा साधारन धर ठीक बच्चों? तो उपमा अलंकार में को पढ़ने से पहले मैंने आपको उपमे और उपमान के विशे में बताया उपमे और उपमान बच्चों बहुत अच्छे से याद रखिएगा उपमे जिसकी हम तुलना कर रहे हैं उपमान जिससे हम उसकी तुलना कर रहे हैं ये याद रखेंगे तो आप अर्था लंकार के सभी प्रकार बहुत अच्छे से समझ पाएंगे और उसे याद रख पाएंगे ठीके चलिए उपमान अलंकार के विशेवे हम जानेंगे परिभाशा देखेंगे हम उपमान अलंकार की जब किन ही दो वस्तुओं के गुण आकरुती सभाव आदी में समानता दिखाई जाए दो भिन वस्तुओं की तुलना की जाए वहां उपमान अलंकार होता है उपमा अलंकार में एक वस्तु या प्राणी की तुलना किसी दूसरी प्रसिद्ध वस्तु से की जाती है उधारन देखेंगे हम पीपर पात सरसिमन डोला मन की तुलना की जा रही है किसे पीपल के पत्ते से ठीके और पीपल के पत्ते के समान मन क्या कर रहा है डोल रहा है ठीक है और समानता दिखाए गई है तो देखेंगे हम यहाँ उपमे क्या है उपमान क्या है वाचक क्या है साधारन धर्म क्या है ठीक किसकी तुलना हो रही है मन की तो मन क्या होगा उपमे किससे हो रही है पीपल के प पत्ते से तो पीपल का पत्ता उपमान क्या हो रहा है साधारन धर्म क्या हो रहा है गुण क्या है डोल रहा है तो डोल क्या है साधारन धर्म और सरसी शब्द जो प्रयोग हुआ है वह समानता दर्शा रहा है इसलिए यहां वाचक है ठीक है स्पस्टी करण में हम देखेंगे उपर दिये गए उधारण में मन को पीपल के पत्ते की तरह हिलता हुआ बताया गया है उधारण में मन उपमे है पीपल का पत्ता उपमान है डोला साधारण धर्म है और वाचक शबद सरसी या समान है जैसा कि हम जानते हैं कि जब किनी दो वस्तूओं की उसके एक सामान धर्म की वजह से तुलना की जाती है वहाँ उपमा अलंकार होता है एक दूसरे उधारन से हम समझेंगे सागर सा गंभीर हरदय हो, गिर सा उचा हो जिसका मन साथ शब्द का प्रयोग हुआ है मैंने पहले बताया उपमा अलंकार की पहचान आप पहचान सकते हैं उपमा अलंकार के वाक्य या कावे को देख करके सा, सी, से, जैसे, तरह, समान, सरसी आदी शब्द कावे की पंक्तियों में इस्तमाल हो तो वहाँ पर आप आसानी से पहचान पाएंगे कि यह उपमा अलंकार की पंक्ती है या उधारन है ठीक है बच्चों उपमा अलंकार के बाद हम देखेंगे अर्था अलंकार का दूसरा अलंकार उत्प्रेक्षा अलंकार बहुत ही महतोपूर अलंकार है बच्चों, बहुत अच्छे से इसे याद रखिएगा और बहुत आसान, जिस प्रकार हमने उपमालंकार में पढ़ा, उपमे और उपमान में समानता दर्शाई जाए, उत्प्रेक्षा में बच्चों संभावना की जाती है, कल्पना की जाती ह कि ऐसा है भी या नहीं, जैसे हमने कक्षा 11 में प्रवेश लिया, अंत तक हमारे अंदर ये संभावनाय उठती रहती हैं, कि हम पास हो जाएंगे, अभी परिदाम घोशित नहीं हुआ, लेकिन संभावना है कि हम पास हो जाएंगे, समझ पारे हैं हों गया, संभावना या क जो पहले से नुरधारित की जाती है, वहां उठ्रेक्षा लंकार के अंतरगत आती हैं, देखेंगे हम परिभाशा से समझेंगे, और उठ्रेक्षा लंकार होता है, यदि पंक्ती में उठ्रेक्षा लंकार की पहचान भी बच्चों जान लीजिए, उपमालंकार की आपने पहचान देखी, सा, सी, से, जैसे तरह समान शब्द अगर पंक्ती में आते हैं, तो आप पहचान पाएंगे, उठ्रेक्षा लंकार में, यदि ये शब्द आते हैं, किसी पंक्ती में, मनू, जनू, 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 जानो, मानू, मानू, निश्च, इव, जियो, यदि किसी पंक्ति में ये शब्द आते हैं तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि वह उत्प्रेक्षा अलंकार है उदाहरन को पहचानने का यह एक पहचान या तरीका भी है वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है उदाहरन देखेंगे बच्चों उसकाल मारे क्रोध के तनु कापने लगा मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा ठीके मानो शब्द का प्रयोग हुआ है ध्यान से देखिएगा मानो मानो शब्द क्या है पहचान है प्रेक्षा अलंकार की दूसरा हम संभावना कर रहे हैं किसकी उसकाल मारे क्रोध के क्र उसका तन ऐसे कापने लगा अर्जुन के विश्य में यहाँ पर बात की जा रही है तन ऐसे कापने लगा उसका जैसे हवा के जोर से सोता हुआ क्या हुआ सागर जगा यहाँ पर हम मान रहे हैं ऐसा हुआ नहीं होगा ठीक है सोता हुआ सागर नहीं जगा होगा उसके क्रोध स लेकिन हमने ये संभावना की, हमने ये कलपना की वहां इतना क्रोधित हुआ होगा कि ऐसा लग रहा था जैसे सोता हुआ सागर जग गया, ठीके, तो इस तरीके से हमने कलपना करके, संभावना करके पहचान प्राप्त की कि उत्प्रेक्षा अलंकार संभावना और कलपना पर आधारित है ठीक दूसरे एक्जामपल में देखेंगे सोहत ओड़े पीट पट शाम सलोने गात मानो नील मनी शैल पर आतप पड़यो प्रभाद यहां पे मानो शब्द का भी प्रयोग हुआ है इस कारण भी हम पहचान पाएंगे कि यहां उत्प्रेक्षा अलंकार है चली बच्चों उत्प्रेक्षा रूपक उत्प्मा जहां उत्में उत्मान में समानता दर्शाई जाए उत्प्रेक्षा जहां उत्में उत्मान में संभावना की जाए कल्पना की जाए रूपक जहां उत्में में उत्मान का भेद रही तारोप कर दिया जाए अर्थार दो जब एक नाम हो जाते हैं कोई और आरोप करने के बाद कोई भेद नहीं रहता ठे कुछ भी अलग नहीं होता वहां पे रूपा कलंकार होता है परिभाशा के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे जब गुण की अत्यंत समानता के कारण उपमे को ही उपमान बता दिया जाता है उपमे जिसकी हम तुलना कर रहे हैं उपमान जिससे हम तुलना कर रहे हैं दोनों को मिलाकर ए कुछ भी इसमें अलग नहीं है, तो यहां पर क्या होगा, रूपक अलंकार होता है, रूपक अलंकार में उपमा और उपमे में कोई अंतर दिखाई नहीं देता, उधारन देखेंगे हम, बीती विभावरी जागरी, अंबर पन घट में डुबो रही, तारा घट उशा नागर रात बीच चुकी है, विभावरी बीच चुकी है, और क्या कर रही है, अंबर पन घट में, अंबर को ही क्या कह दिया गया, पन घट, पन घट अलग है, अंबर अलग है, लेकिन अंबर और पन घट को ही, पन घट कह दिया गया, अंबर को ही पन घट कह दिया गया, ठीके, द तोनों को मिला कर हमने घड़ा कह दिया तारा रूपी घड़ा और तीसरा उशा नागरी उशा रूपी इस्त्री सुबह अलग है ठीक है प्राता हकाल और प्राता हकाल को ही हमने इस्त्री कह दिया नागरी नगर में निवास करने वाली तो यहाँ पे नागरी को कार्थ हम महिल तो अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट ऊंशा नागरी जैसा कि आप ऊपर दिये गए उधारन में देख सकते हैं यहां ऊशा में नागरी का अंबर में पनघट का तारा में घट का निशेद रहिद आरोप है उसी को कह दिया गया अतह यहाँ पर हम देख सकते हैं उपमान में उपमें अभिन्य है जुड़ा हुआ है इसलिए यहाँ पर रूपक अलंकार है इस पंक्ती में भी देखेंगे उदित उदैगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग उदित उदैगिरी परवत ठीक है परवत को मंच कह दिया गया उदैगिरी मंच को उदैगिरे रूपी मंच कौन है रघुवर बाल पतंग जैसे परवत पर सूरे निकलता है वैसे ही मंच पर प्रभूराम जो है सूरे की तरह निकल कर आ गया है प्रभुराम को सूरी की उपमाया जोड़ा गया है और उदैगिरी को परवत को मंच कहा गया दोनों को एक ही कह दिया गया है इसलिए यहां पर रूपत अलंकार है बच्चों अलंकार का पहला अध्याय हमारा यहीं समाप्त होता है अलंकार के अगले अध्याय में हम पढ़ेंगे इसके अन्य प्रकार और इसके अन्य प्रकार के साथ साथ हम प्रश्न अभ्यास संपूर्ण अलंकार के प्रश्न अभ्यास भी करेंगे मैं आशा करती हूँ कि आपने बहुत अच्छी प्रकार से समझा होगा अलंकार को और आगे भी आपको कोई समस्या इसे समझने में नहीं आएगी बहुत बहुत धन्यवाद